हाय एवरीवन, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे and welcome to my new vlog. Morning का टाइम हो रहा था, बेटू को जस्ट मनीष छोड़ करके आए थे। मोस्टली जो मेरे vlogs होते हैं मैं उसी टाइम पे मतलब स्टार्ट करती हूँ, क्योंकि उस टाइम पे ना मैं थोड़ा सा माइंड से थोड़ा सा फ्री फील करती हूँ। वो होती है ना तो मेरे को लगता है कि कहीं वो लेट ना हो जाए, लेट ना हो जाए, उसका कुछ छूट ना जाए, जैसे उसकी वाटर बॉटल, उसका टिफ़िन बॉक्स और उसकी ज्योमेट्री बॉक्स और उसकी बहुत सारी चीज़ें वो छोड़ करके चली जाती है, तो फिर बाद में बहुत प्रॉब्लम हो जाती है उसको। तो इसलिए ना मैं एकदम रिलैक्स होकर के इस टाइम पे प्रिपरेशन करती हूँ, मतलब इस टाइम पे vlog स्टार्ट करती हूँ। और यहाँ पे मैं एक साइड टी बनने के लिए रखी थी और एक साइड मैंने पानी जो था वो गर्म होने के लिए रखा था। और दूसरी साइड मैंने अर्ली मॉर्निंग ही मतलब आठ साढ़े आठ बजे के आसपास ही मैंने आज वॉशिंग मशीन भी लगा दी थी। मैंने कहा कपड़े जो है वो अच्छे से धुल जाएंगे सुबह सुबह ही। और फिर धूप आज निकली हुई थी, मतलब निकलेगी ऐसा लग रहा था क्योंकि वेदर एकदम क्लीन लग रहा था। जैसे आती थी ना पहले मैं दिखाती थी अपने vlogs में कि हमारे डोर पे ही आती है एकदम सुबह सुबह की धूप, जैसे हमें ही उठाने के लिए आई हो। तो आज भी एकदम वैसे ही वेदर था, हल्की हल्की सी धूप निकली हुई थी और हमारे डोर पे एकदम खिली खिली सी धूप आ रही थी बहुत दिनों के बाद, तो बहुत अच्छा लग रहा था। तो इसलिए ना मैंने सुबह सुबह ही मशीन लगा दी थी। मैंने कहा कि थोड़ी सी ना कपड़ों को धूप लग जाएगी, क्योंकि वैसे ही बहुत जल्दी चली जाती है तो थोड़ी देर की लगनी होती है, आधे पौने घंटे की, तो मैंने कहा अच्छे से लग जाएगी। और उसके बाद ये पानी जो था वो मैंने इसलिए गर्म करा था क्योंकि मशीन ऑन करी थी ना तो उसमें बहुत ही ज़्यादा ठंडा पानी आता है, मतलब टैप वाटर जो होता है वो बहुत ही ज़्यादा ठंडा होता है, तो उसका जो सर्फ वगैरह होता है ना मशीन में जो मैं डालती हूँ वो अच्छे से ना मतलब मेल्ट सा नहीं होता, एकदम ऐसे लगता है मेरे को कि उसमें कुछ झाग वाग बनी ही नहीं है और मतलब कुछ चिकनापन सा नहीं लगता पानी में। तो इसलिए ना मैं उसमें थोड़ा सा एकदम गर्म पानी डाल देती हूँ ताकि जो सर्फ वगैरह ना वो अच्छे से मेल्ट हो जाए। और उसके बाद फिर यहाँ पे टी वगैरह मैंने मनीष को बना करके दे दी थी। ये जो प्लेट है वो मॉर्निंग में बेटू की एप्पल की रखी हुई है, इसी में मैं अपने फ्रूट्स कट कर लेती हूँ। और उसके बाद जो यहाँ पे इन्वर्टर पे वो रखा हुआ था ना हैंकी, वो भी मैंने कहा वॉश करने के लिए डाल देती हूँ, तो मैं वही दोबारा से वॉश करने के लिए गई थी। और उसके बाद आज मैं ब्रेकफास्ट में बनाने वाली थी आलू के परांठे। बहुत दिनों के बाद मनीष का मन कर रहा था कि आज कोई सब्जी वब्जी मत बनाना, आज आलू के परांठे बनाना। तो आलू के परांठे मैंने यहाँ पे मतलब रखे थे बनने के लिए, प्रिपरेशन करी थी। आलू मैंने बॉयल होने के लिए रख दी थी और साथ साथ दूसरी चीज़ें मैं फिर करती रहूँगी, लाइक आटा वाटा गूँध लूँगी। और मशीन में मेरे कपड़े रखे हुए थे वो मैंने लगा दिए, वो अपने आप धुलते रहेंगे वहाँ पे। और उसके बाद जो छोटे मोटे जैसे बेड वगैरह को क्लीन करना, बेडशीट वगैरह झाड़ना, वो सब मैं साथ के साथ करती रहती हूँ जब ये थोड़ा सा टाइम लगता है। और साथ में मैंने आटा लगा करके रख दिया था। आटा सेट हो जाता है ना जैसे पाँच दस मिनट के बाद, तो उसकी चपाती हो परांठे हो बहुत अच्छे से बनते हैं। तो इसलिए आटे को ना हमेशा मैं रेस्ट देती हूँ और फुलके जो होते हैं ना वो बड़े फूले फूले से बनते हैं। और यहाँ पे मैं आलू बॉयल होने के लिए रखे थे तो कुकर में प्रेशर ही नहीं आ रहा था, सारी स्टीम जो थी वो बाहर की साइड निकलती जा रही थी। तो हाँ, मैंने मम्मी को बचपन में करते हुए देखा था कि जैसे कुकर से ना जब स्टीम पास होने लगती है, मतलब सीटी से नहीं आती, वो डायरेक्ट साइड से ही निकलती है, मतलब उसमें प्रेशर जब बनता नहीं है तो उसको ना साइड से थोड़ा सा ऐसे खट खट मार दो थोड़ा उसके ऊपर कुछ, तो उसमें स्टीम आने लगती है। और आपने देखा ही होगा मैंने हल्का सा मारा था तो उसमें स्टीम जो थी वो सीटी आ गई थी, मतलब अभी आपने देखा होगा सीटी आई थी ना, बहुत स्टीम स्टीम सी हो गई थी, तो सीटी आ जाती है। ये वर्क करता है। <laughs> जो होता है छोटी छोटी चीज़ें हम फेस करते हैं घर पे, तो उसका सॉल्यूशन बहुत छोटा छोटा होता है। जैसे कि लास्ट वीडियो में मैंने बताया कि मैं टैप से कितना परेशान थी, तो टैप का सॉल्यूशन इतना छोटा सा था, बट वही है कि माइंड में स्टक नहीं करा और मतलब बहुत परेशानी झेली मैंने उसके लिए। तो कुकर में स्टीम नहीं आती ना तो सब्ज़ी अच्छे से पक नहीं पाती, कच्ची रह जाती है और भी मतलब पूरा दिन ही ऐसे ख़राब सा हो जाता है, फिर खाना भी अच्छे से बन नहीं पाता। तो उसको हल्का सा ऐसे खटखट एक साइड से मार दो ना तो उसमें सीटी का प्रेशर जो है वो बनने लग जाता है। और उसके बाद यहाँ पे मैंने आलू वालू छील लिए थे और अनियंस वगैरह चॉप करने के लिए आ गई थी। और अनियंस में आपने देखा ये कितनी लंबे लंबे उसमें वो मतलब जब स्प्राउट हो जाते हैं ना किसी चीज़ में, जब नमी आती है जैसे वो स्प्राउट्स टाइप हो जाते हैं, उसका कुछ अंकुरित हो जाते हैं बोलते हैं उसको। तो वो जो अनियंस थे वो उसमें इतने लंबे लंबे पीछे से आ रखे थे ना, घर में बहुत ज़्यादा मॉइस्चर नमी सी है, तो जैसी मैं बहुत कम कम लेती हूँ आजकल, ये वाला जो वेदर आता है ना इसमें मैं अनियंस जो होते हैं वो बहुत कम कम लेती हूँ, बट अनियंस भी स्प्राउट हो जाते हैं। इनफैक्ट मटर भी मैं छील के रखती हूँ ना वो भी स्प्राउट हो जाते हैं। और ये थी मेरी स्टफिंग जो मेरे को आलू के पराठे में डालनी थी, बॉयल आलू और साथ में थे थोड़े से क्रश करे हुए गार्लिक और अनियंस थे, और साथ में मिर्ची भी मैंने उसी में चॉप कर दी थी, और साथ में थी कोरिएंडर लीव्स। तो इनको अच्छे से मैश करके इसका मैं बैटर बना, मतलब वो स्टफिंग बना लूँगी। जो आलू के पराठे होते हैं ना उसमें जो गार्लिक का फ्लेवर होता है वो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। मनीष को स्पेशली वही पराठे पसंद आते हैं। आलू के ना मैं वैसे बनाती हूँ ना तभी उनको पसंद आता है। और स्पाइसेस में मैंने सिंपली उसमें थोड़ी सी धनिया डाली थी, वो धनिया तो मैंने डाली दी थी जो कि धनिया लीव्स थी, और सूखे मसालों में मैंने इसमें सिर्फ नमक डाला था, हल्दी डाली थी और थोड़ी सी काली मिर्ची डाली थी, बस इतना ही डाला था। उसके अलावा और कुछ भी नहीं डाला था। वैसे बहुत सारी चीज़ें और ऐड करी जा सकती हैं जिससे फ्लेवर और भी ज़्यादा टेस्टी आता है, लाइक थोड़ी सी उसमें अजवाइन भी डाल सकते हैं और थोड़ा सा जो हींग होती है ना, हींग पाउडर, वो भी बहुत टेस्टी लगती है। मतलब बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट टाइप से आलू के पराठे बनाए जाते हैं, बट मैंने इसी मतलब सिंपल सा ही बनाया था यही चीज़ों से। और मतलब इसी टाइप से मैं नॉर्मली बनाती हूँ, हींग वगैरह मैं डालती हूँ, बट हींग इस टाइम पे मेरे पास थी नहीं, काफ़ी टाइम से ख़त्म हो गई है और लेना हो ही नहीं रहा है दोबारा से, तो इसलिए बिना हींग के बना दिए थे। वरना हींग के पराठे भी बहुत ही टेस्टी बनते हैं, मतलब आलू में हींग डाल के, जैसे भंडारे वाली सब्जी होती है ना आलू की, जो सबको बहुत ही ज़्यादा पसंद होती है, तो उस पर एक अलग सा हींग का फ्लेवर फील होता है।
तो वैसी आ, मतलब वैसे ही पराठों में भी अच्छा लगता है। और यहाँ पे मैं मनीष के साथ बातें कर रही थी, उनको मतलब आलू के पराठों के लिए ना वो बहुत बेसब्र हो जाते हैं और बस उन्हीं से बात कर रही थी। मैंने कहा दो मिनट वेट तो कर लो, आ रही हूँ। और एक साइड मेरी टी रखी हुई थी बनने के लिए, और देखो मैंने बोला कि दो मिनट वेट कर लो, लेकिन उनसे वेट नहीं हुआ। वो यहाँ पे मूँगफली लेकर के आए थे, वो छील के खाने के लिए बैठ गए। मतलब खुद लेट करेंगे ना तो चलेगा, लेकिन अगर मेरी साइड से थोड़ा सा लेट हो जाए, मैं लेट नहीं हुई थी, मैंने स्टफिंग वगैरह सब कुछ पहले ही बहुत पहले करके रख दिया था। बट हाँ, जो मनीष थे वो पहले आकर के बैठ गए थे टेबल पे, बस ये था, क्योंकि जब वो आकर के बैठेंगे तभी मैं बनने के लिए परांठे रखूँगी। और यहाँ पे मैंने फिर उनको गर्मा गर्म परांठे सर्व करे और साथ ही जो मेरे कपड़े वगैरह थे वो ड्रायर वगैरह हो चुके थे, तो वो मैं निकालने के लिए आई थी। मैंने कहा साथ के साथ डाल देती हूँ पहले, नहीं तो फिर मतलब धूप चली जाएगी। और आप देख सकते हो अभी तक सिर्फ मैंने ब्रेकफास्ट करा था और करवाया था, उतनी देर में यहाँ से धूप जा चुकी है। बाकी यहाँ छत में जाओ ना तो आज काफ़ी अच्छा था वेदर, मतलब टेम्परेचर जो था वो था, मतलब धूप लग रही थी कि हाँ हम धूप में बैठे हैं, सेकने वाली प्रॉपर धूप थी, तो अच्छा लग रहा था। और यहाँ पे फिर मैं कपड़े वगैरह हैंग करने के लिए आ गई थी। इस तरह से ना हैंगर में मैं हैंग कर देती हूँ कपड़े, तो मेरे को बहुत ज़्यादा ईजी हो जाता है। बस एक बार थोड़ी सी मेहनत लगती है, साथ के साथ मेरे को हैंगर में हैंग करने पड़ते हैं। उसके बाद ना फोल्डिंग वगैरह की इतनी ज़्यादा मेरे को प्रॉब्लम आती नहीं है, क्योंकि सारे कपड़े हैंगर में ही होते हैं, सीधा लाती हूँ और बाहर हैंग कर देती हूँ। और उसके बाद फिर मतलब जैसे होता है ना कि कपड़े उतार करके लाओ तो फोल्डिंग में हमें टाइम लग जाता है फोल्ड करने में। मेरे को ना सिर्फ यहाँ पे हैंग करने में थोड़ा सा टाइम लगता है, एक एक कपड़े में हैंगर थोड़ा सा लगाना पड़ता है। बाकी ये जब सूख जाएंगे तो सीधा हैंगर्स उतारूंगी और सीधा अलमीरा में चले जाएंगे, तो फिर वहाँ पे फोल्डिंग वगैरह का काम जो होता है वो मेरा बहुत कम हो जाता है। बाकी जो कपड़े प्रेस वगैरह के लिए जाने होते हैं, जैसे मनीष की शर्ट्स वगैरह और पैंट्स वगैरह होती हैं, वो प्रेस के लिए जाती हैं। बाकी जो टी शर्ट्स वगैरह होती हैं वो प्रेस के लिए नहीं जाती, वो तो वो ऐसे ही पहन लेते हैं। और आजकल वैसे भी वर्क फ्रॉम होम चलता है तो फॉर्मल उनका पहनना ही नहीं होता है, जब से उनका ये वर्क फ्रॉम होम चला है तो वो भी कपड़े प्रेस के लिए नहीं जाते हैं। बहुत ही रेयर होती है कि कभी कभार शर्ट पहन लेते हैं, तो घर पे होते हैं तो उसको वैसे भी प्रेस नहीं कराते, और जब ऑफिस जाते हैं ना तभी प्रेस कराते हैं, क्योंकि घर पे बहुत ही कभी मतलब रात को कभी पहन ले तो पहन ले शर्ट, वरना शर्ट वर्ट पहनते नहीं, टी शर्ट्स ही होती हैं। और मैं तो अपने कपड़े कभी भी प्रेस कराती नहीं हूँ, मेरे कपड़े प्रेस करने की नीड नहीं होती, क्योंकि लोअर और टी शर्ट्स ही होते हैं, और बेटू के भी कपड़े होते नहीं है प्रेस प्रेस कराने वाले। बस मनीष के ऑफिस के जो कपड़े थे वही प्रेस होने के लिए जाते थे। और उसके बाद फिर यहाँ पे मैं आ गई थी अपना दूसरे कामों को करने के लिए। रात को मैंने फ्रिज की स्लाइड क्लीन करी थी ना, कल वाले vlog में मैंने दिखाया था जब मैं बर्तन क्लीन कर रही थी, तो वही रखी हुई थी। रात को ही बर्तन क्लीन करे थे, तो फिर पूरी रात रखी रही, क्योंकि पानी अच्छे से वाइप होगा तभी मैं लगाऊंगी उसमें। तो वही जो उसकी स्लाइड थी वो मैं अब फ्रिज में लगाने के लिए आई थी, क्योंकि जो सामान था ना वो आ नहीं पा रहा था। वो मैंने एक बहुत ही कंजस्टेड करके ऐसे मतलब रात भर के लिए थोड़ी सी अरेंज करके जगह बनाई थी, बट दूध वगैरह आया था ना तो फिर वो रखने की जगह हो नहीं रही थी, तो दूध फिर मैंने बाहर ही रखा हुआ था। तो अभी फिर था कि मैं लगा देती हूँ, क्योंकि फिर काफ़ी सारा सामान जो है ना फिर वो बाहर ही रखा रहेगा और किचन पूरी फैली सी रहेगी, तो इसलिए फिर मैंने वो स्लाइड वगैरह लगा दी थी यहाँ पे। <clears throat> और उसके बाद वहाँ पे जनाब ने मूंगफलियाँ खाई थी तो वो मैंने हटा दी थी। और उसके बाद फिर गीले पानी से, क्योंकि खाना भी हमने खाया था, उसके बाद मैंने गीला कपड़ा यहाँ पे मारा नहीं था, तो थोड़े से पानी के ऐसे छींटे मार करके मैंने जो ये था टेबल वगैरह था वो भी क्लीन कर दिया था। और ये महारानी साहिबा हमारी जो हैं वो अपनी ड्राइंग करती हैं तो वो पूरी पेंटर की तरह अलग अलग टाइप की किट्स निकालती हैं। जैसे होता है ना, जैसे पेंटर्स होते हैं वो अलग टाइप की उनकी पेंसिल्स की भी वैरायटी होती है, उनके कलर्स की वैरायटी होती है। तो ये मैडम भी जब ड्राइंग वगैरह करती हैं ना तो उनकी ड्राइंग्स की वैरायटीज़ होती हैं, मतलब ड्राइंग कलर्स की वैरायटी होती है। मैं उसको बोलती हूँ जब एक है आपके पास तो आप इसी को क्यों नहीं यूज़ करते हो? तो वो बोलती है मम्मा इसका शेड है ये थोड़ा सा इस टोन में है, मतलब वो ये मुझे बताना चाहती है कि ये वाला जो पिंक है ना वो इस तरह से चलता है और वो वाला पिंक जो है वो थोड़ा अलग तरह से चलता है। मीन्स वो मेरे को डेमो दे करके समझाती है। <laughs> तो फिर वो उसका ऐसे ही है, वो इस तरह से ही फैलाती है। और इसी इसी पैकेट के अंदर अभी रिसेंट में उसकी बुआ लेकर के आई थी ना उसके लिए, तो उसके पास यही पैकेट है। बाकी के कलर्स जो उनकी जिनकी कोई गिनती नहीं है वो पता नहीं कहाँ कहाँ फेंक चुकी है। और उसके बाद फिर मैंने हाथ के हाथ यहाँ पे सोफ़ा वगैरह भी जो था वो सेट वेट कर दिया था। और उसके बाद ना थोड़ा सा मैंने डस्टर से झाड़ा इसलिए था, अभी मैंने झाड़ू वगैरह लगाई नहीं थी, बट मैंने झाड़ा इसलिए था क्योंकि ये जो सीलन जहाँ पे आई हुई ना, यहाँ पे थोड़ी सी पपड़ियाँ गिरती हैं, तो ना पपड़ी थोड़ी सी झड़ी हुई थी। मैंने कहा फिर मैं झाड़ू लगाऊंगी तो उसके साथ फिर निकल जाएगी, क्योंकि थोड़ी सी मतलब गंदा सा हो रहा था वहाँ पे, इसलिए मैंने पहले झाड़ दिया था। उसके बाद फिर झाड़ू और पोछा लगाने के बाद तब मैंने अच्छे से क्लीन कर दिया था। और उसके बाद यहाँ पे साढ़े ग्यारह बारह बजे के आसपास का टाइम हो रहा होगा, तो यहाँ पे मनीष आए थे, उनको हेयर ऑयलिंग करानी थी क्योंकि अभी उनको नहाने जाना था। आज वो नहाए नहीं थे सुबह, कि उनको मीटिंग भी उन्होंने मॉर्निंग में नहीं ली थी आज अपनी, मतलब अपनी टीम की, क्योंकि आज ना उनको मॉर्निंग में थोड़ा अच्छा फील हो नहीं रहा था, तो नहाने में उनको लेट हो गया था। और आज वैसे भी उनको ऑफिस जाना था <clears throat> तो वैसे भी फिर उनको था कि उस टाइम नहाना ही है, तो वो थोड़ा सा लेट हो गए थे। उसके बाद फिर मैंने उनको मस्त सी चंपी कर दी थी ताकि थोड़ा सा रिलैक्सेशन मिल जाए। काफ़ी दिन से हो रहा है ना कंटिन्यू, पहले वो हिल स्टेशन गए हुए थे, हिमाचल गए हुए थे, उनकी ट्रिप थी, फिर मंडे को आए थे <clears throat> I am sorry. तो फिर उसके बाद फिर मतलब चलता ही जा रहा था, चलता ही जा रहा था, और ठंड भी काफ़ी ज़्यादा हो गई थी, तो उनको मॉर्निंग में बेटू को छोड़ करके आए थे ना, तो उनको थोड़ा सा ऐसे ही भारी भारी सा लग रहा था सर। मैंने कहा लाओ फिर मैं थोड़ा सा गर्म ऑयल करके चंपी कर देती हूँ। तो उन्होंने गर्म ऑयल तो नहीं कराया था, बट हाँ नॉर्मल जो मस्टर्ड ऑयल होता है ना उससे मैंने उनकी चंपी कर दी थी और काफ़ी अच्छे से उनको रिलैक्स कर दिया था। पूरा ईयर के पीछे जो भी हमारे एक्वा प्रेशर पॉइंट्स होते हैं ना, अच्छे से मैंने प्रेस करके उनको रिलैक्स कर दिया। मैंने कहा तभी करूँगी चंपी जब आप फ़ोन छोड़ोगे, तो फिर उन्होंने फ़ोन छोड़ दिया था। कॉल्स वगैरह आ रही थी बट वो कट कर रहे थे। और देखो नीचे बैठे बैठे ना स्क्रॉल करने में लगे हुए हैं, उनको नी मतलब चैन नहीं आता। तो फिर अच्छे से मैंने यहाँ पे उनके शोल्डर वगैरह पे भी मसाज कर दी थी। शोल्डर पे मसाज करने से ना काफ़ी रिलैक्सेशन मिलती है। तो अच्छे से नेक जो थी उनकी काफ़ी छोटी थी यहाँ स्वेट शर्ट की, तो अच्छे से हाथ जा नहीं रहा था, बट जितना भी गया मैंने अच्छे से मसाज कर दी थी। क्लिप तो बहुत लेंदी थी बट हाँ उसको मेरे को कट करके मैंने मतलब ट्रिम कर दी थी सारी।
और उसके बाद फिर मैंने उनको ये शीट मास्क रखा हुआ था मेरे पास लैक्मे का, तो फिर मैंने वो लगा दिया था उनको। मैंने कहा कि यार फ़ोन छोड़ दो, वो मतलब मास्क लगाने के बाद ना पूरा फ़ोन ऊपर ले जा करके देख रहे हैं। देखो मतलब रील्स के लिए ना वो कभी कभार एकदम मतलब वो फ़ोन के बिना ना वो रह नहीं सकते, रील्स देखते रहते हैं सारा दिन। फिर यहाँ पे टाइम हो गया था तीन साढ़े तीन बजे का टाइम हो रहा था और यहाँ पे मनीष हो गए थे रेडी, उनके लिए मैंने टी बनाई थी। उनको ये था कि अब जा रहा हूँ तो वही नहा धो करके भी आए थे थोड़ी देर पहले, थोड़ी देर हो गई थी नहा धो करके आए हुए, उसी टाइम ही चले गए थे जब उन्होंने चंपी वम्पी कराई थी ना, तो नहा करके आ गए थे क्योंकि बेटू को भी स्कूल से लाना था। तो उसके बाद यहाँ पे शाम के टाइम वो रेडी हुए थे, फिर मैंने उनको टी भी दी थी। जाने से पहले तो टी पीनी ही पीनी थी टी लवर्स को। तो फिर यहाँ पे उनके जो गॉगल्स थे वो ये पहन के नहीं जाने वाले थे, वो ट्रिप से आए थे ना तो ढूंढ रहे थे, तो मैंने इनका छुपा करके रखा हुआ था। अभी मैं अलमीरा से कुछ सामान निकाल रही थी तो मेरे सामने आया, तो मैंने उठा करके पॉकेट में डाल दिया था और ये शैतान बच्चे ने देख लिया और मेरे पीछे पड़ गई, तो फिर मनीष ने मेरे से ले लिया यहाँ पे। और यहाँ पे ना कुछ वो फ़ोन में देख रहे थे कि उनको ना दिव्यांशी के साथ ये इस रील पे परफॉर्म करना है, मतलब रील्स बनाने के लिए कह रहे थे। और ये देखो कितनी मस्ती इसकी चलती रहती है, ये स्पीड थोड़ी सी फास्ट फॉरवर्ड करी हुई होती है ना <laughs> तो और भी ज़्यादा मतलब वो हिलती डुलती ज़्यादा जंपिंग जंपिंग करते हुए दिखती है। और ये देखो ये रील्स बना रही थी मैं इनकी। <laughs> मनीष को रील्स वगैरह बनाना ना काफ़ी अच्छा लगता है। और उसके बाद फिर मनीष चले गए थे और उनका इवेंट था एक्चुअली ऑफिस में, तो उनको जाना था अपनी मतलब दिल्ली दिल्ली में अपनी टीम, अपनी कंपनी को, अपनी टीम को वो रिप्रेजेंट कर रहे थे, तो उनका इवेंट था तो इसलिए उनको जाना था। कैनॉट प्लेस में उनका वो था इवेंट, तो वो वहाँ के लिए गए हुए थे। रात को उनका मतलब डिनर वगैरह भी बाहर ही था, वो करके आने वाले थे। और उसके बाद फिर मैं कपड़े उतार के आई और आज का vlog बस मैं यहीं यहीं पे एंड करती हूँ। I hope आपको ये vlog अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये vlog अच्छा लगे तो इसको लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करना।